गर्मी का मौसम आ चुका है और साथ में ही आ रहा है हीट वेव। आज बात करते हैं हीट वेव के बारे में। क्या है और कैसे आती हैं इनका हम पर क्या एफेक्ट पड़ता है आएए जानते हैं इस वीडियो में। इंडिया में हीट वेव्ज मेंली मार्ट से जून तक रहती हैं और कुछ केसे में जुलाए तक में हीट वेव का पीक मन्त होता है इंडिया में। दिली, उत्रप्रदेश, भिहार, जारकन, वेस्ट बेंगौल, ओडिशा, मध्यप्रदेश, राजस्तान, गुजराथ ये सब सेट्स प्राउन टू हीट वेव्ज हैं यहां पर काफी जादा टेंपरेचर रिकॉर्ड किया गया है। आटमस्फेर में जब हाई प्रेशर होता है तो एर फोस्फिली डाउनवर्ड डिरेक्शन में फ्लो होती है। अब बात करते हैं हीट वेव के एफेक्ट के बारे में पहला है मॉटालिटी रेट जब हमें गर्मी लगती है तो हमारी बॉड़ी खुद को कूल डाउन कर लेती है स्वेटिंग के प्रॉसेस से लेकिन हाई यूमिरिटी में बॉड़ी का स्वेट जल्दी से एवापोरेट नहीं होता जिससे हीट स्वेट के चांसे बढ़ जाते हैं अगर जल्दी से बॉड़ी को कूल डाउन ना किया जाए तो हेल्थ प्रॉब्लम भी हो सकती है ये उनके लिए प्रॉब्लम है जो खुद को कूल डाउन करने का सलूशन नहीं ले सकते इस्पेशली लो इंकम ग्र किसान भारी मेहनत से अपनी फसल उगाता है काफी बार किसान लोन भी लेते हैं ऐसे में उनकी फसल खराब हो जाते तो उन्हें काफी नुकसान उठाना पड़ता है थर्ड है ब्लाक आउट हीट वेव से बचने के लिए लोग एसीज का यूज करते हैं जिससे एलेक्टिसि के यूसेज से CAC gases भी प्रड़ीज होती है और ये ग्लूबल वामिंग का एक मेजर रीजिन है फिफ्थ है लेबर्स डेली वेज लेबर्स का में काम ये दो फैर में धूप किया समय होता है हीट वेव से टाइम उनकी प्रोड़क्टिविटी काफी घड जाती है इनकी तब् बात करते हैं कुछ symptoms of heat waves के बारे ना फेंटिंग, muscle cramps, irritability, headache, weakness, dizziness, increased sweating, acts or talk, confused, nausea, vomiting, hypothermia, diarrhea ये सब heat waves के symptoms है अब कोशिश कीजिए कि आप दो फैर में 12-4 के बीच में घड़ से ना ही निकलें अगर जरूरी काम है तो कोशिश कीजिए कि आप अपने साथ एक छाता लेकर जाएं या खुद को cover करके रखें बहार दूप से आते ही AC में ना बैठें या फ्रिज का ठंडा पानी ना पियें अगर आपको लगे कि आपकी तब्यत खराब हो रही है या आपको nausea, vomiting, headache जैसा feel हो रहा है तो first aid के तोर पर ठंडे पानी की पटियां अपने सर पर लगाएं और घर के अंदर ही रहें अगर फिर भी तब्यत खराब हो तो तुरन डॉक्टर के पास जाएं ये सिर्फ लेकर आप खुद को और environment को भी save कर सकते हैं पहला अपने घरों में मिट्टी का मटका जरूर रखें और कोशिश करें कि फ्रिज का पानी कम से कम पियें दूसरा अपने घरों में एक छोटे बरतन में चड़िया या कवे के लिए पानी जरूर रखें तीसरा आप जितना हो सके cooler और fans का use करें और AC को कम से कम use करें इससे आपका electricity bill तो कम आएगा ही और साथ में environment और health भी अच्छी रहेगी इस वीडियो में इतना ही अपना ध्यान रखें heat wave से बचके रहें और ऐसी ही informative content के लिए follow करे youthink को